दोस्तो भारत और दक्षर अप्रिका के बीच खेले गए टीटन्टी सीरेच के चौथे मुकाबले में टीम इंडिया ने साउथ अप्रिका को 82 रनों से हरा कर सीरेच 2-2 से बराबर कर दी है अब सीरेच का नडायक मुकाबला रविवार को खेला जाएगा वहीं दोस्तो इस मैच में हमें दिनेश कार्तिक की बल्लेवाजी पर दस्कों का गज़ावी रियक्शन हमें देखने को मिला अखिर क्या है पूरा मामला जानेंगे इस वीडियो में उससे पहले करके से जोड़ी सभी तरह की लेटेस्ट अब्रेट पाने के लिए चैनल को सब स्ट्राइब जरूर कर दें दोस्तो ये पूरा बाग क्या है पहली पारी का जब टीम इंडिया बैटिंग कर रही होती है कार्तिक मेदान पर आते हैं और टीम इंडिया का स्कूर होता है 12.5 ओबर में 81 रन इसके बाद दिनेश कार्तिक और हर्दिक पंड़ा टीम को 1500 के पार पहुचाते हैं इसी बीच डीके कुछ हैरतंगे सौट खेलते हुए नजर आते हैं और एक छक्का लगा कर अपनी 50 पूरे करते हैं जिसके बाद स्टेडियम में मौजू सभी दर्शक कार्तिक की पारी को स्टेंडिंग ओविशन दे कर सराहते हैं डीके ने 27 के अंदों पर 55 पन रन मनाए दोस्तों डीके की पारी पर आपकी का रहा है कमेंट करके जरूर बताएं क्या डीकी को इस बार की 2020 वैल्ड कप की टीम में होना चाहिए या फिर नहीं कमेंट वाक्स में जरूर बताएं बाकि दोस्तों क्रिकेश से जोड़ी सभी तरह की लेटेस्ट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें